राधे बरसाने वाली के राधे बगितों की प्यारी के और सभी मुझा उठाओ हमें मुझा उठा कर कहते हैं हमें हो गई राधा राने के एक बात और ये जो आप पहले बाबा बैटे के बाबा बैटे आतराम ताओ बैटे ये कहां गए और हमारे मेयर साब जी खड़े जाएंगे देखो जी ये ठाकुर जी का दरवार है इसमें नाचना जुमना ठाकुर जी के दरवार महाजनी लगाना बड़े बागिसे मिलता है और हमारे पूरन ताओ जी कहां है हमें हाथ उठा कर कहते हैं हमें हो गई राधा राने के हमें हाथ उठा कर कहते हैं हमें हो गई राधा राने के नाचन भप्तो नाचन भप्तो नाचन भप्तो हमें हो ऊड़ा है हमें कल तेरा धारानी के हमें कल तेरा धारानी के हमें अब भी राधा धारानी के हमें हाथे को ठाकर कहते हैं हमें हो गए राला रानी के कोई भला कहे या बुरा ही कहे अज कहता है उस्छे खेने दो हम नाच नाच करें हम हाथ उठा करें हम हाथे उठा करें रानी के रानी का राधे, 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 राधे बोल बरसाने वाली की जै विश्वान दुलारी की अरी मैयाओ मौमेते थोड़ी सी जै गोस्तों कर लियो एक बार सभी खड़े हो जाएं एक बहुत बड़ा पर्व पांच अक्तुपर को आने वाला है और हम सब उसके भागिदार बनेंगे हमारे जिला प्रसाशन की तरफ से एक अपील आप लोगों के लिए आई है तो सभी अपनी अपनी जगह पे खड़े होकर हाथ आगे कर लें और हम लोक तंत्र की मजबूती के लिए आज सबत लेंगे कि हम स्वेम भी मतदान करेंगे किसी भी पार्टी को करें लेकिन मतदान अवश्य करें और श्वम भी मतदान करेंगे और औरों के जो परिवार के सदस्य हैं सभी को घर सोने के लिए नहीं चोड़ेंगे पांच अक्तुबर को सभी मतदान के लिए जागरू करने के साथ साथ एक अच्छे मुक्वा मंतरी का अच्छे विधायक का चुनाव करेंगे क्योंकि ये एक धार्मिक मंच है और ऐसी अपील दूर तक जाती है तो ऐसा हमारा मानना है मैं एक चित्र चाहूँगा भाई से साथ एक चित्र भी ले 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 रेडी अपील के लिए त्यार सभी हम भारत के नागरिक सभी बोलेंगे साथ साथ पिछे बैटे नहीं खड़े हो जाए हाथ आगे कर ले सपत लेनी है सपत सर आप भी मेरे साथ साथ बोलेंगे सपत शुरू हम भारत के नागरिक लोक तंत्र में अपनी पूर्ण आस्ता रखते हुए यह सपत लेते हैं कि हम अपने देश की लोक तंत्रिक प्रमप्राओं की मरियादा को बनाए रखेंगे तथा स्वतंत्र निश्पक्स शांति पूराण निर्वाचन की गरिमा को अचुन रखते हुए निर्विक होकर धरम वर्ग जाती समुदाए बाशा अत्वा अन्य किसी भी परलोवन में परभावित हुए बिना सभी निर्वाचनों में अपने मता धिकार का प्रियोग करेंगे भारत मता की वंदे राधे राधे जैश्री राधे हश्यासन करेंगे बैट जाहिए सभी अभी बैट जाहिए आप बैट जाहिए आप मैं तो एक एक डंस से आपके साथ जुड़ गया महराजी की कथा में इतना रस है हम भी आप इनी के होके रहे गए तो मेरे को दिल से ये लगता है कथा जो आप सरवन करते हैं तो आपका जीवन ही बदल जाएगा अगर कितने खुश हैं या खुश नहीं हैं अभी पता चलेगा तीन बार तालियां बजाके चोथी बार मेरे साथ हसेंगे उससे आसपास ये पता चल जाएगा यहां कथा चल रहे या कोई प्रोग्राम चल रहा है आसपास सब को पता चल जाएगा और आपके दिल को भी पता चल जाएगा कथा में कितना रस है तीन बार तालियां आजाएगे एक दो तीन हाहा एक दो तीन हाहा हाहा एक बार और मेरा प्रोग्राम यूटूब पर आता है सुबह से लेकि शाम तक और हर रोज मेरा यूगा चलता है मैं केवल एड नहीं कर रहा है मैं सेवा की बात कर रहा हूँ सेवा करेंगे तो मेवा मिलती है भगवान का आशिरवाद मिलता है योग का मतलब होता है जोड़ना अच्छे इंसान को अच्छे इंसान से जूड़ना प्राण और भगवान का मिलन परमात्मा और भगवान का मिलन यह माराजी बताते ही हम तो इनके अनुसर्ण में कारिये कर रहे हैं तीन बार हो गया ना अस्यासन आपका एक बार रहता है जैस्री राम एक बार हो करां माराजी एक बार रह गया है एक बार रह गया तीन बार करो पूरा तीन बार होता है इससे जो है जिनको हर रोज अगर यह आसन करते हैं किसी को थाईराइड की समस्या है गले में टोनसिल है हकला हट बच्चे को रहती है इस अभ्यास के करने से हकला हट दूर हो जाती है हर रोज तीन बार के करने से किसी दवा दारू की जरूरत नहीं है पूरा गला खोल के जीवा बहार निकाल के सेर की तरह धारते हैं उससे भी ठीक हो जाता है हस्यासन करते हैं उससे भी ठीक हो जाता है हसने से हम पूरे दिन खुष रहते हैं सवस्त रहते हैं आप तीसरी वार जो भूख है उसको पूरा करते हैं एट दो तीन हाँ आप यह हसते मुश्कराते रहिए खुष्यां आपके जीवन में बरकरार रहें अगर मेरे सब्दों से किसे को ठेस पहुंची हो तो अक्ष्मा आ बहुत बढ़िया देखो हमारे सरीर का संतुलन वनाने के लिए प्राणायाम परंबलम यह प्राणायाम में आता है योग साधना ठीक है यह करना चाहिए जरूर इतनों फैट बढ़ा हुआ है ना बारे सरीर का यह पैट नहीं बढ़ेगा हमारे बीपी हाई बीपी लो यह बीमारियां चलती है प्राणायाम से इस योग वर्जे ठीक रहती है याद रखें अब मैं निविदन करूंगा हमारे महराजी आजाओ एक बजन आप सुना दो मातारानी का क्योंकि कल आपकी हादरी नहीं हो पाई थी छमा चाहेंगे पता ही नहीं चल पाया ब्यामे एक हुआद में कारिकरम आगे बढ़ाएंगे लख्शमन आजबना आ रहे हैं आ रहें आ रहें कछन्यका रहे है लाटारा थोड़ा पीछे सरग जाओ थोड़ा सईए हलो रिच्छ माता है सड में दर आजाएं इदर आ जाएं इदर आजाएं को चुमाता है बगल में एक फोटो ले दो भाई कोई भी इज़र आओ पहले आप ए सबी थोड़ा थोड़ा पीछे हो जाएं आपको नाचने का मोगा मिलेगा जैसा कल आप नाचे थे ना एक गंटा आज भी ऐसे नचाहेंगे क्यूंकि आखरी है दिन कथा का और कल फिर आपने बंडारा खाना है सारे दो पहर में आके पंडारे का परसाद अबस्टे लें और अब थोड़ी देर पिछे हो जाओ फिर आपने नाचना भी इनका भजन सुनने के बार आपको समय मिलेगा नाचने का सभी नचे हैंगे मारी मंदी करियो जराजिया आप आवाद आगे इनको सुने ना खल की तरे इस भाईया माइक सही कर दिने ना भाईया पुलिये शची दर्बार की सीत्ला माता की और गुर्वर देव भागवान की जह बेके हैं धर्ती माता की जह चू सीवंद गरो बाउजी फिर मजान गाई कोई बात नहीं जी पहली बार नहीं हूँ है बोले सचे दरबारे की जै अपनी अपनी देवी माई की जै भीमे भवानी की बेरी दामे की जै हम सब भक्तों की जै आप जैजे कता सुनी आपने मैं शरफ दो मिंटिन के लिए लूँगा ज्यादा टैम में भी नहीं लूँगा जी तो जीज दिन से हम आये थे पता चला मैंने थाने सुर्जी से महराजी से कहा था कि एक दिन इहां किरतन करा देते हैं छोटी जी मंडली है इनके भाइशाब भी थे उन्होंने भी रिदावन्दी दे दी थी उन्होंने कहा कि कोशिक चाप मैं कोशिक हूं जी वैसे यहां भागवत हो रही है शोले तारिक को और तेईश तारिक तक चलेगी आप उसमें आ जाइए जैसे हुआ बहुत भागेशाली बात हुई आए दर्शन पाए भागवत चुनी भागवत भागवत भाई होती है जो समझ में आए और उसका हम अनुकरन करें यह नहीं चले गए जाड के कुड़तार फिर पिछे रागर आगर आगर जाग बता नहीं क्या हुआ चाहे इनोंने कितनी सुनाई हो मैं यह नहीं कहता मैं तो यह बहुत अच्छी सुनाई के हमारी बुद्धी को ही साफ कर दिया इतनी महारी और तरह की बुद्धी थी वो बिल्कूल साफ करके भागवत में दे दी वो बुद्धी नहीं की यूं तो हम तो बहुत ही बुद्धीमान बन गए क्योंकि भागवत किसी किसी को मिलती है और ऐस तारिक से तो लेकिन यहां की भागवच जो मैंने सुनी है और इनका कोपरेशन देखा है बहुत बढ़िया लगा अब टाइम नहीं नहीं तो मैं एक आप से और अरज भी करता मुझे बाद में पता चला था कल मुझे टाइम नहीं मिला जो इनको नोंने हावन कराया हमारा वह मैंने कभी नहीं देखा है जितना बढ़िया हावन इन बच्छों नहीं कराया यह तो भागत है बच्छों कह दिया मैंने चलो मेरे से तो छोटे ही है मैंने ऐसा बढ़िया मैंने बढ़िया नहीं नहीं देखा है इनोंने पूजा कराई बहुत बढ़िया पूजा कराई हमा इन्होंने कोई टाइम की ये निकार कि टाइम कम लेगेगा एक एक बात क्योंकि समझते हो तो हम भी है जी एसी कोई बात निके नहीं समझते इनकी बासा तो बस इतना कहके में एक थोड़ा बजन सुनाऊंगा आचा है कि आप जरूर सुनोगे बोले सचे दर बाहर की जै अब कता समाप्त आज होने जा रही है तो किर्शन जी भी चले जाएंगे तो भगयजन कहती है मेरा बाई ही है भगयजन तो इनकी इशव से ज्यादा वो कहते है कि बगवान कहीं भी चले जाना लेकिन दिल से दूर मत जाना है बजन तो कही थे लेकिन समय का अभाव के कारण हम नहीं सुना पाएंगे क др. बोले सचे दर्वार की जाएं। बन्दावन भी हारी हुल आलकी जाएं। दोvine, तू तो बच गया कितनी दूर, याद तेरी आवरे सावरिया। बोले सावरिया भगवान की। तू तो बच गया कितनी दूर याद तेरी आवेरे सावरिया तू तो बच गया कितनी दूर याद तेरी आवेरे सावरिया तू तो बच गया कितनी दूर याद तेरी आवेरे सावरिया तेरी मुरल यावाज रही सावरिया मेरे दिल को कर गई चूरिया तेरी आवेरे सावरिया मेरे दिल को कर गई चूरिया तेरी आवेरे सावरिया मेरे चूरिया तू तो बच गया कितनी दूर याद तेरी आवेरे सावरिया मेरे दिल को कर गई तेरी आवेरे सावरिया मेरे दिल को कर गई चूरिया तेरी आवेरे सावरिया बाता का नहीं कसूर याद तेरी आवेरे चावरी तू तो बच गया कितनी दूर याद तेरी आवेरे चावरी ही रो रो अक्या लाले होई सावरिया चेरे का जट गया नूर याद तेरी आवेरे सावरिया तु तो बच गया कितनी दूरिया दे तेरी आवेरे सावरिया मेरे गर पे पेरे दार हुए सावरिया कुई मिलने को मजबूरिया दे तेरी आवेरे सावरिया अरे सावरिया मेरे सावरिया तु तो बच गया कितनी दूरिया दे ते सावरिया तु तो बच गया कितनी दूरिया दे तेरी आवेरे सावरिया चलते चलते हार गई सावरिया तेरी नगरी कितनी दूरिया दे तेरी आवेरे सावरिया तु तो बच गया कितनी दूरिया दे तेरी आवेरे सावरिया मेरा पड़ चालने भूख गये सावरिया मेरा पड़ चाले भूख गये सावरिया कुई चलने को मजबूर याद तेरी आवेरे सावरिया तु तो पचे गया किसे नी दूर याद के लावरे लावरी लावरी अब अंत में मीरा भाई कह रही है, कै चाह पास भी रहयो, कै दूर भी रहयो मेरे को कोई इत्राज नहीं है, पर मेरे को धिल से दूर ना करियो तु तो भच गया कितनी दूर याद तेरी आवेरे सावर याद चाहे दूर रहो चाहे पाँच रहो सावरिया तु तो भच गया कितनी दूर याद तेरी आवेरे सावर याद मेरे दिल का नहीं कसूर याद तेरी आवेरे सावर याद तो भूल ये संदे दर्भार की आवेरे बहुत बहुत शुकरिया जी तो गुरुजन का भी बहुत बहुत शुकरिया जी जो टाइम दिया और लिया उसके लिए माफी चाहे जी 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 बुल भाग बत भगवाने की है हो ये तो हमारे परमित रहजीन का साया बहुत बड़ा है एक बार जोड़ दार तालिया और बजा दो उद्धव जी महराज ने भगवान से बैरा की कथाएं सुनी इदर यदोवन सी आपस में लड़ने लगे भगवान को मारने दोड़े भगवान बल्दा उससे इसना करूप लेकर के छीर सागर में प्रवेश कर गए कनिया जी के पीछे भागे तो कनिया जी द्वार का पुरी में एक प्रवाश छेतर पड़तार वहां पहुंचे गए अर्दबस्था में लेट गए बहे लिए ने वांड़ चलाया भगवान के चरण में वांड़ लगा और फिर भगवान ने अंत मुभदेश दारुक नाम क कि सार्थी को दिया कि अर्जुन महीं खड़े थे उन्होंने का कि प्रभु आपके साथ क्या हो गया अब आप जाओ द्वार का पुरी और आज से ठीक साथ दिन वाद द्वार का पुरी जल में डूब जाएगी वहां से मेरी पत्नियों को लेकर के मत्रा पहुंच जाना इस इस पर का से यह आदिश दिया गया अगवान तुरन जोदी का रूप लेकर के भागवत में प्रवेश कर गए सुगदेव जी परिक्षित से कहते हैं परिक्षित अब आप मरने को तैयार हो जाए मरेगा सरीर आत्मा नहीं मरेगा भगवान की अद्वत चर्चाएं सुनी औ आप तो ही लेकिन परम पद मिल गया सुजी महाराज कहते हैं परिक्षत सुजी कह रहे हैं फिर सौनका द्रुक्षियों से कि जब परिक्षित जी महाराज की जब मृत्तु का समाचार मिला उसके पुत्र जनमेजे को तो सर्पी अग किया अने को सर्पों की आउती लगाई पर आस्तिक मुनिया करके सुख्ष्म भागवत का सारान सुनाएं कलिकाल की महिमाओं को वर्णन सुनाएं कलिकाल मैसे से राजा महाराज होंगे महाराज जो पाप पे पाप करेंगे अधर्म पे अधर्म करेंगे तो सुख्ष्म भागवत का सारान से आप लोग सब सुनने स्रीबाद भागवत में 12 स्कंद हैं 335 सद्या हैं और 18,000 श्लोग हैं पर फिर्थम स्कंद में भागवत महत्म सुनाया है सुदिर जी का आगमन की कथा बताई है दुतिय स्कंद में योगधान का वर्णन बताया, सरश्टी कुस्पत्ति का वर्णन बताया है तीशर मदुर मैत्र सम्माद बताया है माता देबूत का चरित्र चतुर्त में महराज मनु कन्याओं का वर्णन सुनाया है प्रचेताओं को महराज नारज जीक का उबदेश पंचम में नावी बरत ख़गल भुगल का वर्णन आदी सुनाया है सश्टम में महराज दक्ष महराजी कन्याओं का वर्णन और सप्टम में हर्णा कश्र पुर्णाक्ष जैसे पापियों का करम और उनका कल्याण अश्टम इसकंद में महराज गजेंदर मोक्ष कुर्म अबतार मतश अबतार बामन अबतार इसकी कता सुनाई है नौमी में महराज सुरुबञ्ज के राजाओं का वर्णन सुनाया है और भगवान स्री किष्णी का जनम उत्सप एक आदस में भगवान स्री कृष्णी के लिजाओं का वर्णन जिसमें महावरत का प्रसंग भी आता है एक आदस स्कंद में महाराज यदुबंशों को सुराप लग करके उनका कल्यान होना भगवान स्री कृष्णी का उद्दब को बैरा की कथा सुना करके अंतर ध्यान हो जाना और इधर दुआदस स्कंद में महाराज स्रीमद भगवत का सुक्ष में शाराइश और कल्युग की महिमाउं का वर्णन सुनाया है देखो सत्युग में भगवान को प्राप्त करने के लिए ध्यान करना पड़ता था त्रिता में यग द्वापर में तपश्चा और कल्युग में केवल भगवान का ध्यान कैसे भगवान का कीर्थन कल्युग केवल नाम अधारा सुमर सुमर नर उतरही पारा स्रीमत भागवात का प्रथम स्लोक आपने गाया था प्रथम दिवस में और स्रीमत भागवात का अम लोग अंतिम स्लोक गाएंगे आप लोग सब मेरे पीछ पीछी गाना आपको संपूर भागवात का पुन पराप्त होगा बोलो भागवात भगवाने की मेरे पीछे बोलना है आप सबको छोटे बच्चे से लेकर बुड़े तक सबको बोलना है बोलो नाम शंकीरतनम यश्य शर्व पाप प्रनाशनम प्रनामो दुखश मनश तम नमामी हरिम परम कहिना है सो कहे दिया अव करते हैं बंद भूले चोके माफी करो अमे वालक मतिमंद पता तूटो डाल से ले गई पवन उड़ाए अव के बिछडे कभे मिलेंगे दूरे पडेंगे जाए आपके सीतला माता मंदर प्रांगण में हो ये श्रीमाद भागवता ग्यान यक और शीक कथा प्रांगण में ब्राजमान सभी भाईवन दू भक्ति सुरूप माता भेने कथा के आयूजग पूजशरी थानिस और दाश महाराज जी उनके पित्रगड यहां ब्राजमान है मैं सभी वक्तों से हाज जोड़ करके ये प्राथना करना चाहूँगा हमारे खाने में पीने में उठने में बैठने में चलने में कोई अपराद हुआ हो तो छोटा सा बालक समझ करके चमा करें और मैं ब्यासफीट से ये अशिरवाद देना चाहूँगा कि अभी महाराजी ने कुछ देर पहले एक बात कही थी कि मैं प्रतिवर्थ से ये कथा करना चाहूँगा कराना चाहूँगा इस तरह का इनका एक संकलब रहा है कथा करने कचाए कोई भी आए पर आप कथा सुनना मत बोलना भगवान के प्रति शीतला मादा के प्रति आपकी ये भावना रहनी चाहिए बस आप सब को यही असिरवाद है मेरी तरफ से भगवान के प्रति सनातन धर्म के प्रति आपकी भावना बनी रहे अच्छे करम करें दूसरों का हित करें प्रसंद रहें थोड़ा मुस्कुरा लीजिए इसलिए बड़े भाप से आप लोग रहें कभी भूले बढ़ के कभी चले आएं तो याद कर लेना बस कभी मौका मिला हमारे नसीम में होगी तो मगलीवार भी कता सुनाएंगे ये तो सब संसकार योग की बात होती है इसलिए मैं आप सभी से हज़ोड के प्रारतना करूँगा आप मेरे मन से बाणी से करम से कोई अपराद हुआ हो तो आप छमा करें मुल सीतला मैया की जय हो और मैं आत्मनाम ताव से बिंती करता हूँ हो थोड़ी बुद सब अपने मुखारवन से इन के लिए कुछ प्रदान करें है ऐलो ऐसा है पिछले साल भी हमने बागवत सुनी थी और जो अनंद अब की बार आया है सब ही बताएंगे के विरिंदावन जासा सुवाद ने आया हो तो बताओ सब को फिरिंदावन के प्यासा सुवाद आया हम यहीं चाहेंगे के अगली बार भी घुपाल दाश जी हमारे कि कथा करने आए इनके मुख से सुनना और बोलना बहुत अच्छा लगा हुए सब ही रोतकवासी इनका धन्यवाद करते हैं लक्षबन सब्सक्राइब आपको आनंद आया के नहीं आना सब से बढ़िया तो यह है कि आप सब खुश होंगे और अच्छी तरह रहेंगे तभी तो मारे को भी खुशी मिलेगी ना हमने तो आपको बोल दिया कि महमाई के दर्वार में हर साल कता कराएंगे और आप सब कर सायोग चाहिए जैसे आप आप चूड़ रहे हो ना आगे इससे भी ज़्यादा जुड़े माताराणी आपको खुब धन्दा दानने से बर्पूर करे जै माता के ब्यास पूजन करवाएं एक लक्षमन बजन सुना दे बिटा तब तक जांकी आ जाएगी फिर ब्यास पूजन हो जाएगा जांके के बाद में फिर ब्यास पूजन करा देगा अलो मेरी बड़ी बाबी मूर्ती देवी एक बार एक बजन सुना दे क्योंकि आपने बहुत ही आतरा कर ली हम तो देखो कहीं गए नहीं है हम तो आप सही सुन रहे हैं कि साराजी जगा आप गोम्याए और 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 भी सारी अपनी इस दियो पैठी है अपनी पडोस की नहीं वो सभी जाती हैं अपनी कभी दो दौरकाजी चलीगी कभी बैडारनाथ मैं तो कहींगी है ने जी मैं तो बह ked चरणो मे हूँ मैं तो आपको आशिराबाद ले लो हु हम तो इनके सब का अशिराबाद ले ले महारो मात कि पार रही है जल दी आजा टाहिम्स नहा इ बजन सुनाने वाले मैयाओ आजाओ हम तो सुनाते रहते हैं कथा में आप भी कुछ सुना देओ इनके साथ के जो गुरुप बाली मैयाओ सब आ जाओ न कच्छु मैयाओ तो कुरसी ना छोड़ रही काव और उसो कुरसी कोई कम बेठ जाओ तो चक्कर पढ़ जाएगो जहां देखो जहां कुरसी का जगड़ा आठाए और बाके भी हारी लाल की जैओ जैओ का नहीं आलाल की जैओ मुरली वाले तू ये तो बतादे तेरा जन्वा कहां पर नहीं है मुरली वाले तू ये ओपर अब तो ना शे लोग जाओ करके तेरा जन्वा कहां पर नहीं है तेरा जन्वा कहां पर नहीं है मन वाले तु ये तो बता दे तेरा जन्वा कहां पर नहीं है आख वालो ने तुझी को है देखा कान वालो ने तुझी को सुना है आख वालो ने तुझी को है देखा कान वालो ने तुझी को सुना है पर देखा है तुझी को उसी ने पर देखा है तुझी को उसी ने जिसकी आखों परदा नहीं है पर देखा है तुझी को उसीने, इसकी आंकों पर परदा नहीं है श्याम सुन्दार तु ये तो बता दे, तेरा जन्वा कहां पर नहीं है मुरली वाले तु ये तो बता दे, तेरा जन्वा कहां पर नहीं है आप तो पीचे हैं पीची के कि